Hello everyone, मैं Rajat Kumar Parekh from holiday planner. एक बार फिर से आपका स्वागत है हॉलीडे प्लानर के यूट्यूब ऑफिशियल चैनल पे। तो जैसा कि uae government ने भी डिक्लेयर किया है कि 23 June 2021 से आप uae के लिए आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो जैसा कि uae government ने जो डिक्लेयर किया है उसके अंदर कुछ रूल्स भी उसके साथ में डिक्लेयर किए हैं कि अगर आप uae के लिए आपको ट्रैवल करना है तो इन इन रूल्स को आपको फॉलो करना रहेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता देता हूं कि जो फर्स्ट उन्होंने जो डिक्लेयर किया है कि अगर आपके पास दोनों वैक्सीनेशन के जो सर्टिफिकेट हैं वो अगर है तो ही आप ट्रैवल कर पाएंगे। तो uae government ने कुछ जो वैक्सीन है जिन्हें अप्रूव कर रखा है, अगर आपने वो वैक्सीन की दोनों डोज ले रखी है तो आप uae के लिए ट्रैवल कर सकते हैं। सेकंड जो uae government का जो रूल्स है उसके अकॉर्डिंग ये है कि आप जब भी ट्रैवल कर रहे हैं तो उसके 48 आवर्स पहले तक की आपके पास रिपोर्ट होनी चाहिए, जो कोविड की RTPCR report होती है। थर्ड जो रूल्स है उसके अंदर uae government ने बताया है कि अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो जो आपकी रिपोर्ट है, रिपोर्ट के ऊपर QR code mention होना चाहिए, जो कि QR code या जो Bar Code रहता है वो मेंशन होना चाहिए। फोर्थ जो पॉइंट है उसके अंदर उन्होंने ये डिक्लेयर किया है कि अगर आप uae के लिए आप ट्रैवल कर रहे हैं तो उससे 4 आवर्स पहले, जब भी आपकी फ्लाइट है उसके 4 आवर्स पहले आपका एक Rapid Test होगा, उसको आप क्लियर करके आपको फ्लाइट में आप ट्रैवल कर सकते हैं। फिफ्थ जो रूल है उसके अंदर आपका ये है कि जब भी आप uae के अंदर आप एंट्री करते हैं एयरपोर्ट पे तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी कोविड की जो RTPCR test है वो वापस होगा, जो कि uae government के द्वारा अभी फ्री में हो रहा है, उसके कोई चार्जेस नहीं ले रही है uae government. तो आपको उस टेस्ट से आपको गुजरना होगा। सिक्स जो रूल्स है उसके अंदर uae government ने क्लियरली बताया है कि जब तक आपकी जो uae के अंदर आप जब एंट्री करते हैं तो आपका जो टेस्ट रहता है उसकी जब तक नेगेटिव रिपोर्ट नहीं आती तब तक आपको क्वारंटाइन रहना होगा। जैसे ही आपकी रिपोर्ट है वो नेगेटिव आ जाती है तो आप क्वारंटाइन सेंटर है वो आप छोड़ सकते हैं। इस बारे में और भी कोई इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, जो मेरे ऑफिशियल नंबर है उस पर भी आप कॉल कर सकते हैं, जो कि आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी। Thank you.